Hello everyone, welcome back to my channel. Guys, एक और न्यू reading के साथ में आ गई हूँ। कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सभी अच्छे हैं, खुश हैं और अपनी लाइफ में भी आगे बढ़ रहे हैं। तो अभी जो reading करने वाली हूँ आप सभी लोगों के लिए, MARCH month kaisa rahega ये हम जानेंगे। I am so sorry कि बहुत टाइम से reading नहीं आ पा रही थी। एक्चुअली मेरे एग्ज़ाम ख़त्म तो हो गए थे सैटरडे को ही, लेकिन मैं सोच रही थी कि थोड़ा सा रेस्ट ले लूँ क्योंकि बहुत पूरा का पूरा वीक जो लास्ट गया है ना, बहुत ज़्यादा ही हैक्टिक था। That is why मैंने reading नहीं की है। और तो सोचा थोड़ा सा फ्री होके एकदम रिलैक्स होके मैं तब आप लोगों के लिए reading करूं। तो फाइनली मैं अभी reading कर रही हूँ। अगर हो सकेगा तो अपने सेकंड चैनल पर भी एक reading अपलोड कर दूंगी। अगर ज़्यादा लेट हो जाएगा तो फिर नहीं करूँगी, लेकिन कल से तो प्रॉपर reading आपको मिलनी शुरू हो जाएगी। और मैं चाहूँगी कि ऐसे ही कॉन्टीन्यूसली reading अपलोड करती रहूँ, क्योंकि अब मैंने यहाँ पर काफ़ी चीज़ें सीख ली है, कैसे एडवांस में चीज़ें कर कर चलना होगा मुझको ताकि चैनल डिस्टर्ब ना हो। ठीक है, तो don't worry, आगे से कॉन्टीन्यूसली आपको reading आती रहेगी, मिलती रहेगी। सो, अभी जो reading कर रही हूँ, टॉपिक है कि MARCH month kaisa rahega। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक मिस भी हो गए हैं। लाइक <laughs> मेरे को करना था ट्रिपल टू पोर्टल पर reading, वो रह गया है। तो अगर आपको जानना है इस टॉपिक पर reading तो आप मुझे कमेंट में बता देना, मैं कर दूंगी। क्योंकि देखो पोर्टल ओपन हो चुका है तो उसके क्या एडवांटेजेस आपको मिलने वाले हैं ये तो हम कभी भी पता कर सकते हैं, लेकिन पहले मैं आप, आप मुझे बताना आपको इस टॉपिक पर reading चाहिए या नहीं चाहिए। फुल मून आकर चला गया, उस पर भी अगर आपको reading चाहिए होगी तो please let me know in the comment section. I will provide you both the readings because दोनों के दोनों टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट हैं जो मिस हो गए हैं। ओके, लेकिन मिस हो गए हैं, टाइम पर नहीं हो पाया, ऐसा नहीं है कि अभी नहीं कर सकते। वो दोनों चीज़ें हो, मतलब ट्रिपल टू पोर्टल वो पोर्टल ओपन हो चुका है तो हम उसके बारे में भी जान पाएंगे अभी भी कि वो, वो, वो आपके लिए क्या ब्लेसिंग guidance लेकर आया है और फुल मून का इम्पैक्ट आपकी लाइफ पर क्या पड़ेगा आने वाले टाइम के लिए, ये भी हम जान सकते हैं। ठीक है, सो अब अपनी reading पर आते हैं और देखते हैं कि MARCH month आपके लिए कैसा रहेगा, इस मंथ में आपकी पर्सनल प्रोफेशनल लाइफ कैसी रहेगी और डिवाइन आपको किस तरह से गाइड करेंगे इस मंथ के लिए, सारी बातें जानेंगे डिटेल में। तो स्टार्ट करते हैं बिना देर करे और देख लेते हैं क्या आता है। लेकिन गाइस शुरू करने से पहले हमेशा की तरह ही बता दूं मैं कि ये जनरल reading है, हो सकता है सभी के साथ रेजोनेट हो, हो सकता है ना हो, so please keep an open mind. और अगर आपको डिटेल में जानना है अपने बारे में तो you can book your personal reading. आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरे Instagram आईडी का लिंक मिलेगा, वहां पर आप मुझे डीएम कर सकते हैं अपनी reading के लिए। ठीक है, प्राइजेस और सारी डिटेल्स मेंशन है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, अच्छे से पढ़कर आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। चलिए अब स्टार्ट कर लेते हैं reading और देख लेते हैं कि क्या MARCH month आपके लिए रहने वाला है, कैसा, और क्या चीज़ें आपको देखने को मिलेगी, आपकी पर्सनल प्रोफेशनल लाइफ कैसी रहेगी।
Hmm. Nine of Cups, Magician, Eight of Wands and Four of Cups. We have Nine of Pentacles. We have Six of Swords, uh, Page of Cups, Knight of Pentacles. Oh wow, we have Chariot card. ये अपने आप आ गया। यहाँ से क्वीन ऑफ कप्स का कार्ड है। चलो इसको थोड़ा सा अरेंज करते हैं ताकि सारे कार्ड्स आपको विजिबल हो जाएं। So let me arrange the cards. I hope कि अभी सारे कार्ड्स दिख रहे हैं। ओके, हम्म, अभी ठीक है। ओके गाइस, तो कार्ड्स आ गए हैं और कैसा रहेगा MARCH month आपके लिए? देखो यहाँ पे मेरे को जेमिनाई, विर्गो, कैंसर, ये तीन राशियां बहुत स्ट्रांग दिख रही हैं, ठीक है। लेकिन ये राशियां हो सकता है आपके चार्ट में बहुत आपके, आपकी मेजर राशि हो या फिर हो सकता है आपके चार्ट में काफ़ी ज़्यादा एक्टिव हो इस टाइम। आपकी पर्सनल लाइफ में अगर मैं बात करूँ पर्सनल लाइफ को लेकर, तो देखो जितना आप एक्सपेक्ट करते हो अपनी लाइफ से उतना शायद आपको ना मिले MARCH month में। थोड़े से, um, you know compromise, sacrifice कर कर चलना पड़ सकता है, ठीक है। लेकिन मैं इतना बता रही हूँ आपको, जैसे अगर आप हंड्रेड परसेंट चाहते हो जो चीज़ें आप चाहते हो वो होना, तो उसमें से मैं इतना देख पा रही हूँ कि, अ, sixty five percent you will get, ठीक है। सिक्सटी फाइव परसेंट आप इतना अच्छे से मैनिफेस्ट कर रहे हो, चीज़ों को अपने फेवर में लाने की कोशिश कर रहे हो, ठीक है। बहुत सारे ऑप्शंस, अ, आपके पर्सनल लाइफ, लाइक आप अपने लिए बहुत कुछ क्रिएट कर सकते हो, अ, लाइक आप ट्रैवल कर सकते हो, आप बहुत चीज़ों एक्टिविटीज़ में पार्टिसिपेट करते हुए दिख रहे हो, लाइफ को बहुत अच्छे से मैनिफेस्ट करते दिख रहे हो, एंड, एंड आप इस मंथ में हैप्पीनेस भी अचीव करते हुए दिख रहे हो। बट स्टिल हमारे पास ये हर्मिट का कार्ड है, ये कार्ड बता रहा है कि जितना चाहते हो उतना नहीं मिलेगा, लाइक पूरा हंड्रेड परसेंट आप नहीं अचीव कर रहे हो अपने लाइफ में ट्रू हैप्पीनेस को, and still you have this lamp in your hand. So ये इंडिकेट कर रहा है कि स्टिल आप कुछ ना कुछ डिस्कवर करना चाहते हो। लाइक आपका कुछ ऐसा है कि जो चीज़ें आपको अचीव करनी है लाइफ में, आप उसके, उसको फॉलो करने की कोशिश कर रहे हो। You know sixty five percent you achieved already in this month, but आगे का जो है अभी परसेंटेज वो अभी भी रिमेनिंग पार्ट है, ठीक है। तो उस, उसके लिए आपको अभी थोड़ा सा और डिस्कवर करोगे आप इस मंथ में, MARCH month में। और थोड़ा सा लव लाइफ को अगर, अगर मैं लव लाइफ की बात करूं तो उसमें भी थोड़ा सा प्रॉब्लम दिख रही है, बहुत मेजर लेवल पर तो नहीं, but still you have some problems.
या you have some issues, ठीक है, in your love area, but overall आप मैनिफेस्ट कर रहे हो, आगे बढ़ने की कोशिश कर रहे हो, तो ये एक पॉजिटिव एक्शन है आपके लिए अपनी लाइफ को लेकर। तो यस, आपकी पर्सनल लाइफ में मैं ज़्यादा अच्छे, तीन कार्ड बहुत अच्छे हैं, दो कार्ड थोड़े से डिस्टर्बिंग है, लेकिन यस आप ट्रैक पर हो, आप अच्छा करने की कोशिश कर रहे हो, तो ये एक अच्छी बात है जो आप कर रहे हो, ठीक है। तो आप अगर किसी के साथ ऑलरेडी कनेक्शन में हो तो थोड़ा सा ऐसा हो सकता है कि प्रॉब्लम्स चलेंगी, लेकिन उतने मेजर लेवल पर नहीं चलेंगी। सॉल्व आप करने की पूरी कोशिश कर रहे हो, आप मुझे मैनिफेस्ट करते हुए दिख रहे हो, आप मुझे you know चीज़ों को अपने फेवर में लाने की कोशिश करते हुए दिख रहे हो, तो ये एक अच्छी बात है। अगर मैं आपके प्रोफेशनल लाइफ की बात करूँ तो प्रोफेशनल लाइफ MARCH month के लिए बहुत अच्छा है आपकी professional life. Why? Because we have nine of pentacles card and we have chariot card. तो देखो, फ्रीडम, अचीवमेंट्स आपके वर्क एरिया में आपके पास आ रही है, कुछ ना कुछ नए ideas, innovation, you will create some creativity activities you will do in your work. So मुझे लगता है कि चैरियट कार्ड एक विक्ट्री का कार्ड है और आपको किसी ना किसी एक पर्टिकुलर फील्ड में, अपने वर्क में कुछ ना कुछ तो आपको विक्ट्री आ रही है। काफ़ी ज़्यादा फ्रीडम, यू नो वर्थ आप क्रिएट कर रहे हो, अपने लिए एक अच्छा एजेंडा बना के उसको फॉलो करने की कोशिश कर रहे हो। तो आप बहुत ज़्यादा ही ना इस टाइम यू नो स्केड्यूल बनाकर चलने की कोशिश कर रहे हो, सो that आप ट्रैक पर रहो। तो चैरियट कार्ड मुझे इंडिकेट कर रहा है कि यस, आपके पास ब्लेसिंग्स हैं, आपके पास कॉन्फिडेंट है और आप बहुत ज़्यादा अपने फ्यूचर को लेके, अपने गोल को लेके कंसर्न्ड हैं। दैट इज़ वाई आपके पास नाइन ऑफ पेंटिकल की एनर्जी है। ये एनर्जी इतनी अच्छी होती है कि आप फ्री फील करते हो, आप, आप इंजॉय करते हो अपनी लाइफ को। तो हो सकता है कि आप जो भी काम करते हो, अगर अभी तक वो आपको पसंद नहीं आया है तो हो सकता है MARCH month में बर्डन थोड़ा सा कम हो, सो आप इंजॉय करते हुए दिख रहे हो, आप हँसते हुए मुस्कुराते हुए दिख रहे हो। तो MARCH month में मुझे लगता है कि आप अपने काम को बहुत ज़्यादा ही यू नो पैशन के साथ करोगे और एक अच्छी स्ट्रैटेजी आपके पास मुझे दिख रही है, बिकॉज बहुत थरली आपने इस चीज़ पर इन्वेस्टिगेशन किया है, पूरा प्रॉपर अपना स्केड्यूल बनाया है एंड देन आप उसको फॉलो करने वाले हो। कुछ ऐसा भी हो सकता है कि कुछ, उम, जैसे कि ये पेज की एनर्जी है ना, ये कुछ क्रिएटिविटी भी दिखा रही है, like new ideas you will have in, in the in, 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 <laughs> sorry, in this month, ठीक है। और आप मुझे वापस कुछ बेसिक्स जो हैं आपके उनको भी आप रिवाइज करते हुए दिख रहे हो मुझको। हो सकता है कि आप अपनी स्किल को इम्प्रूव करने के लिए कुछ बेसिक्स फिर से रिवाइज करना चाहो, अपने करियर को और ज़्यादा इम्प्रूव करने के लिए, अपनी स्किल्स इम्प्रूव करने के लिए, तो एक ये चीज़ भी मुझको दिख रही है। तो करियर में MARCH month बहुत अच्छा है, लेकिन लव लाइफ में भी और आपकी पर्सनल लाइफ में भी चीज़ें ठीक हो रही हैं और यू नो 65% आप ट्रैक पर हो, बट थोड़ा सा भी और आपको हीलिंग की और थोड़ा सा और ज़्यादा यू नो सर्च डिस्कवर कुछ करने की ज़रूरत है।
बिकॉज अभी तक वो चीज़ें अचीव नहीं हुई है जो आपका गोल है ना अपनी पर्सनल लाइफ के लिए, तो उसके लिए आप मेहनत करते हुए दिख रहे हो, मैनिफेस्ट करते हुए दिख रहे हो, तो ये चीज़ अच्छी है। अब थोड़ा ब्लेसिंग जानेंगे डिवाइन की तरफ से, क्या ब्लेसिंग इस मंथ के लिए आ रही है, क्या एडवाइस आ रही है आपके लिए, ये देख लेते हैं। The end, wow, everything has to end someday, be prepared, preparation will bring desired result. देखो डिवाइन कह रहे हैं हर सिचुएशन का एंड तो होना ही है, हर चीज़ का एंड होना है, तो आप अपनी प्रिपरेशन पूरी रखो। लाइक दिस हर्मिट कार्ड भले ही अभी ये थोड़ा सा यू नो दिखाता है कि आप खुश नहीं हो, but still you have lamp and still आपके पास होप है। तो आप क्या कर रहे हो, अपने आप को प्रिपेयर ही कर रहे हो, कैसे आगे करोगे, कैसे आगे बढ़ोगे, कैसे आप डिस्कवर करोगे ताकि अच्छा रिजल्ट आपको मिले। तो ये वही एनर्जी है और आप यू नो सही ट्रैक पर हो। डिवाइन भी आपको इसी तरीके से गाइड कर रहे हैं। Preparation will bring desired result. And Gita, the absolute truth, do what is desired of you. जो आपकी डिज़ायर है, जो आपकी इच्छा है, उसी को लेकर आप काम करते रहो, अपनी ड्यूटी परफॉर्म करते रहो। यहाँ वहाँ की बातों में क्या कुछ नहीं रखा, कोई क्या कह रहा है, क्या बोल रहा है, इग्नोर कर कर आप अपना काम करो। चेंज ऑफ प्लेस हो सकता है बहुत जल्दी आपका जो प्लेस है वो चेंज हो सकता है। आप चेंज ऑफ प्लेस अगर हम वर्क एरिया में बात करें तो हो सकता है कंपनी स्विच कर जाओगे, हो सकता है प्रमोशन हो जाए, एक अच्छा डेजिग्नेशन मिल जाए, इसके चांसेस हैं। बट या चेंज ऑफ प्लेस हो सकता है आप अपना प्लेस भी चेंज कर जाओ, नए घर में मूव कर जाओ या फिर, अ, कहीं ट्रैवल करने चले जाओ, ठीक है, इस तरीके से हो सकता है। So if you have any question for this month you can ask, maybe you will get your answer. कोई भी अगर आपका क्वेश्चन है, ओह wow, opportunity you will get, you will definitely get. Okay, money will come to you guys. अच्छा प्रमोशन या अच्छा अप्रेजल होने के चांसेस हैं। एंड यस, बिल्कुल yes, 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 so big yes for you guys. So perfect timing बहुत पास है आप लोगों के लिए, और यहाँ से भी यस का कार्ड है, तो yes. Okay, so this is your reading. मुझे तो बहुत अच्छे कार्ड्स मिल गए हैं आपके लिए, और ये चैरियट कार्ड भी बता रहा है कि यस बहुत अच्छा टाइम आने वाला है, स्टार्ट हो जाएगा MARCH month से ही आपके करियर में, तो डेफिनेटली। बाकी आप मैनिफेस्ट करते रहो, खुश रहो, ठीक है। This is your reading, I hope कि आपके साथ रेजोनेट हुई हो, आपको पसंद आई हो। अभी के लिए बस इतना ही, बाय, टेक केयर।